हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे क्लास इलेवेंथ Accounts चैप्टर है हमारा cash book. इस वीडियो में हम इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। अब देखिए, cash book एक सब्सिडरी बुक होती है। Cash book में हम ओनली कैश ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करते हैं, यानी कि cash book में हम बिजनेस की जो रिसिप्ट्स हैं और जो पेमेंट्स हैं उन्हें रिकॉर्ड करते हैं। जितनी भी रिसिप्ट्स होंगी वो cash book की डेबिट साइड में रिकॉर्ड की जाएंगी और जो पेमेंट्स होंगी उसे cash book की क्रेडिट साइड में रिकॉर्ड करेंगे। और जो ट्रांजैक्शन ऐसी होंगी जिनमें ना तो रिसिप्ट हुई है और ना ही पेमेंट, उन्हें हम cash book में रिकॉर्ड नहीं करेंगे। नेक्स्ट है हमारे पास टाइप्स ऑफ cash book. तो ये सभी टाइप्स हैं cash book के। As per C B S E syllabus आपको इनमें से कौन कौन सी cash book प्रिपेयर करनी सीखनी है। सबसे पहले है single column cash book, जिसमें ओनली कैश कॉलम होगा। और as per C B S E syllabus double column cash book में आप प्रिपेयर करना सीखेंगे cash and bank column, cash and discount column, bank and discount column. ये सीबीएसई सिलेबस में नहीं है तो इसे हम यहाँ पर प्रिपेयर करना नहीं सीखेंगे। और एक होती है ट्रिपल column cash book, जिसमें कैश, बैंक और डिस्काउंट ये तीनों कॉलम होते हैं, तो ये भी सीबीएसई सिलेबस में नहीं है। और नेक्स्ट है petty cash book, इसे भी हम यहाँ पर प्रिपेयर करना सीखेंगे। तो चलिए सबसे पहले सीखते हैं single column cash book कैसे प्रिपेयर करना है, जिसमें ओनली कैश ट्रांजैक्शंस होंगी। इसके लिए चलते हैं नेक्स्ट पेज पर। single column cash book के लिए हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है, देखिए, enter the following transactions in a single column cash book. तो ये ट्रांजैक्शंस हमें दी गई हैं, इनसे हमें single column cash book prepare करना है। तो यहाँ पर पहले आप cash book के लिए ये फॉर्मेट तैयार कर लेंगे। डेबिट साइड में पहले लिखते हैं डेट और फिर यहाँ पर लिखते हैं पर्टिकुलर्स, या फिर आप यहाँ पर लिख सकते हैं रिसिप्ट्स। फिर आता है वाउचर नंबर, फिर लेजर फोलियो, फिर अमाउंट का कॉलम यानी कि कैश का कॉलम। इसी तरह क्रेडिट साइड में सबसे पहले लिखेंगे डेट, फिर आप लिखेंगे पर्टिकुलर्स। पर्टिकुलर्स की जगह पर आप यहाँ पर पेमेंट भी लिख सकते हैं। ये होता है वाउचर नंबर और ये लेजर फोलियो और ये अमाउंट का कॉलम यानी कि कैश कॉलम। तो इस तरह से cash book की ये है डेबिट साइड और ये है क्रेडिट साइड। रिसिप्ट आप डेबिट साइड में रिकॉर्ड करेंगे और पेमेंट्स को क्रेडिट साइड में। तो यहाँ पर हमने दो हज़ार तेईस और अप्रैल मंथ का cash book प्रिपेयर करना है, तो आप डेट वाले कॉलम में लिख लेंगे दो हज़ार तेईस और यहाँ भी डेट वाले कॉलम में दो हज़ार तेईस। और ये अप्रैल मंथ का है तो यहाँ पर आप लिख लेंगे अप्रैल और यहाँ भी अप्रैल। फर्स्ट ट्रांजैक्शन है हमारे पास commenced business with cash rupees fifty thousand. तो यहाँ पर प्रोपराइटर ने बिजनेस में कैश लगाया फिफ्टी थाउजेंड और बिजनेस शुरू किया। तो आप देखेंगे कि फर्स्ट ट्रांजैक्शन में प्रोपराइटर ने बिजनेस में कैश लगाया यानी कि बिजनेस में कैश आया। ये बिजनेस के लिए रिसिप्ट है तो इसे आप डेबिट साइड में रिकॉर्ड करेंगे और यहाँ पर हम लिखते हैं टू, जब भी पेमेंट साइड में एंट्री करेंगे तो लिखेंगे बाय। तो यहाँ पर आप लिखेंगे ये पैसा किसने लगाया है, प्रोपराइटर ने। और जब भी प्रोपराइटर बिजनेस में पैसा लगाता है तो उसके लिए हम लिखते हैं कैपिटल, और यहाँ पर आप लिख सकते हैं टू कैपिटल अकाउंट। तो प्रोपराइटर ने बिजनेस में कैश लगाया है फिफ्टी थाउजेंड, तो आप कैश वाले कॉलम में यानी कि अमाउंट वाले कॉलम में लिखेंगे फिफ्टी थाउजेंड। नेक्स्ट है हमारे पास फिफ्थ अप्रैल को purchase goods for cash rupees ten thousand. तो यहाँ पर गुड्स परचेज की गई कैश टेन थाउजेंड की, तो इस ट्रांजैक्शन में पैसा जाएगा क्योंकि जब हम गुड्स खरीदेंगे तो कैश देंगे, तो ये बिजनेस के लिए क्या है, पेमेंट। तो फिफ्थ अप्रैल की एंट्री आप पेमेंट साइड में करेंगे। यहाँ पर आप लिखेंगे बाय, ये आपने पेमेंट क्यों की है, यहाँ पर गुड्स परचेज की हैं, तो आप यहाँ पर लिखेंगे बाय परचेजेज, और इसके लिए पेमेंट की है टेन थाउजेंड, तो अमाउंट वाले कॉलम में लिख लेंगे यहाँ पर टेन थाउजेंड। नेक्स्ट है हमारे पास एट्थ अप्रैल को sold goods for cash rupees six thousand. यहाँ पर हमने गुड्स नगद बेची और ये बिजनेस में कैश आया सिक्स थाउजेंड, तो ये बिजनेस के लिए रिसिप्ट है, तो इसे रिसिप्ट साइड में रिकॉर्ड करेंगे यहाँ पर एट्थ अप्रैल को। तो यहाँ पर आप लिखेंगे ये पैसा कैसे आया, यहाँ पर गुड्स बेची यानी कि सेल, और ये कैश आया है सिक्स थाउजेंड, तो अमाउंट वाले कॉलम में लिखेंगे सिक्स थाउजेंड। नेक्स्ट है हमारे पास टेंथ अप्रैल को गुड्स परचेज्ड फ्रॉम राजीव। यहाँ पर राजीव से हमने गुड्स उधार खरीदी हैं, तो इस ट्रांजैक्शन में ना तो पैसा आया बिजनेस में ना ही गया, तो इसे हम cash book में रिकॉर्ड नहीं करेंगे, बट इसे हम वर्किंग नोट में शो करेंगे। तो वर्किंग नोट हमने इस cash book के बाद प्रिपेयर करना होता है, तो यहाँ पर स्पेस नहीं है तो मैं वर्किंग नोट यहाँ पर प्रिपेयर कर देता हूँ, बाद में इसे रेज कर देंगे। तो ये एंट्री आपने टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में अप्रैल टेंथ को करनी है, तो यहाँ पर लिख लेते हैं अप्रैल टेन। तो गुड्स परचेज की है राजीव से। देखिए जब हम गुड्स परचेज करेंगे बिजनेस के लिए तो वो बिजनेस के लिए एक्सपेंसेस है, उसे आपने डेबिट करना है। ये गुड्स किसने खोई हैं, राजीव ने, तो राजीव यहाँ पर गिवर है यानी कि खोने वाला पर्सन, तो इसे आप कर देंगे यहाँ पर क्रेडिट, और ये अमाउंट है फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो ये एंट्री आप करेंगे फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड से। तो इस वर्किंग नोट को अब हम यहाँ से रेज कर देते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास फिफ्टीन अप्रैल को पेड टू राजीव, हमने राजीव को पेमेंट की टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। इसे आप यहाँ पर रिकॉर्ड करेंगे पेमेंट साइड में, क्योंकि यहाँ पर हमने राजीव को पैसा दिया है तो ये बिजनेस से गया, तो यहाँ पर आप लिखेंगे बाय, ये पेमेंट हमने की है राजीव को, तो लिखेंगे बाय राजीव, और ये है टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। Next है हमारे पास ट्वेंटी सेकेंड अप्रैल को पेड वेजेस, यहाँ पर वेजेस की पेमेंट की वन थाउजेंड, तो यहाँ भी बिजनेस से पैसा गया है, तो इसे भी आप पेमेंट साइड में रिकॉर्ड करेंगे यहाँ पर, तो आप यहाँ पर लिखेंगे बाय वेजेस, तो वेजेस के लिए पेमेंट की है वन थाउजेंड, तो यहाँ लिखेंगे वन थाउजेंड। नेक्स्ट हमने ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल को सैलरी के लिए पेमेंट की वन थाउजेंड टू हंड्रेड, तो इसे भी आप पेमेंट में रिकॉर्ड करेंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर आप लिखेंगे ये पेमेंट आपने की है सैलरी के लिए, तो लिखेंगे बाय सैलरी, और ये पेमेंट है one thousand two hundred. Next है ट्वेंटी एट्थ अप्रैल को विथड्रू फॉर पर्सनल यूज, यहाँ पर प्रोपराइटर ने पर्सनल यूज के लिए एट हंड्रेड निकाले, तो इसे आप रिकॉर्ड करेंगे पेमेंट साइड में। जब भी प्रोपराइटर बिजनेस से पर्सनल यूज के लिए पैसा निकालेगा तो उसके लिए हम लिखते हैं ड्राइंग, तो आप यहाँ पर लिखेंगे बाय ड्राइंग्स, और ये बिजनेस से कैश गया है एट हंड्रेड। नेक्स्ट है थर्टीएथ अप्रैल को रिसीव्ड कमीशन, बिजनेस में कमीशन आया फाइव हंड्रेड, तो ये बिजनेस के लिए रिसिप्ट है, इसे रिसिप्ट साइड में रिकॉर्ड करेंगे। तो यहाँ पर आप रिसिप्ट साइड में लिखेंगे ये पैसा कैसे आया कमीशन से, तो यहाँ लिखेंगे टू कमीशन, और ये आया है फाइव हंड्रेड, तो रिसिप्ट वाले कॉलम में कैश वाले कॉलम में लिख लेंगे फाइव हंड्रेड। तो अब आपको यहाँ पर इस cash book में बैलेंस फाइंड करना है। तो पहले आप देख लेंगे कि डेबिट साइड का टोटल ज़्यादा आ रहा है यहाँ पर या क्रेडिट साइड का। तो आप देखेंगे डेबिट साइड में जो टोटल है वो ज़्यादा है क्रेडिट साइड से, तो पहले आप टोटल लगाएंगे डेबिट साइड का। तो डेबिट साइड का टोटल करेंगे, ये हमारे पास आया है यहाँ पर fifty six thousand five hundred. अब इसी टोटल को आप पेमेंट साइड में यहाँ पर लिख लेंगे, ये टोटल है fifty six thousand five hundred as it is यहाँ पर लिखेंगे। अब आप देखेंगे अप्रैल मंथ में जो लास्ट डेट है वो थर्टीएथ होता है, तो थर्टीएथ अप्रैल को आप यहाँ पर बैलेंस फाइंड करेंगे, तो उसके लिए लिखेंगे बाय बैलेंस कैरिड डाउन। अब आपने fifty six thousand five hundred में से इन सभी को लेस कर देना है, तो fifty six thousand five hundred में से इन सभी को लेस करने पर हमारे पास आएगा फोर्टी वन थाउजेंड। अब जब अप्रैल मंथ के बाद मई मंथ स्टार्ट होगा तो मई फर्स्ट को जो बैलेंस आपने फाइंड किया है थर्टीएथ अप्रैल को, इसे हम आगे लेकर जाएंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर आप लिखेंगे टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, तो यहाँ पर आप लिख लेंगे टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, और ये बैलेंस आया था फोर्टी वन थाउजेंड, इसे आप यहाँ पर लिख लेंगे। फिर इसके बाद मई मंथ की cash book प्रिपेयर होगी। तो ये था हमारा first question single column cash book के लिए। चलिए एक और क्वेश्चन करते हैं single column cash book के लिए। इसके लिए चलते हैं नेक्स्ट पेज पर। नेक्स्ट है हमारे पास second question single column cash book के लिए। यहाँ पर हमने two thousand twenty three May month का cash book प्रिपेयर करना है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर cash book में डेट वाले कॉलम में लिख लेंगे टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री, और ये हमने मई मंथ का प्रिपेयर करना है। इस डेट वाले कॉलम में भी आप लिख लेंगे यहाँ पर टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री और यहाँ पर मई। तो फर्स्ट मई को देखिए बैलेंस दिया गया है इन शॉप कैश का थर्टी थाउजेंड। लास्ट क्वेश्चन में हमने सीखा था बैलेंस को हम आगे लेकर जाते हैं, तो यहाँ पर अप्रैल थर्टी को ये बैलेंस रहा होगा, इसे हम मई फर्स्ट को इस साइड में आगे लेकर आएंगे, यानी कि फॉरवर्ड करेंगे। तो यहाँ पर आप लिख लेंगे टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, और ये बैलेंस था थर्टी थाउजेंड, तो कैश वाले कॉलम में आप यहाँ पर लिख लेंगे थर्टी थाउजेंड। अब नेक्स्ट है फिफ्थ मई को देखिए परचेज गुड्स, यहाँ पर हमने गुड्स परचेज की, यहाँ पर कुछ नहीं बताया गया कि किससे खरीदी है, तो इसका मतलब यहाँ पर गुड्स हमने कैश परचेज की हैं, तो इससे बिजनेस से पैसा जाएगा। तो यहाँ हम इसे पेमेंट साइड में रिकॉर्ड करेंगे क्योंकि ये पेमेंट है, तो यहाँ पर आप लिखेंगे बाय परचेजेज, और आपने गुड्स परचेज की हैं टेन थाउजेंड की, तो अमाउंट वाले कॉलम में यहाँ पर आप लिख लेंगे टेन थाउजेंड। अब देखिए यहाँ पर जो आपने गुड्स परचेज की उसके लिए सी जी एस टी और एस जी एस टी भी पे किए, तो अब इसकी भी पेमेंट करेंगे फिफ्थ मई को हम यहाँ पर। तो इसके लिए आप यहाँ पर लिखेंगे, देखिए जब हम गुड्स परचेज करते हैं और जो सी जी एस टी पे करते हैं उसके लिए हम लिखते हैं इनपुट सी जी एस टी, तो यहाँ पर आप लिखेंगे बाय इनपुट सी जी एस टी, और ये था सिक्स परसेंट, टेन थाउजेंड की गुड्स थी, इसका सिक्स परसेंट आएगा हमारे पास सिक्स हंड्रेड। और नेक्स्ट हम पे करेंगे S G S T six percent. तो देखिए फिफ्थ मई को जब हमने गुड्स परचेज की तो एक तो पे किया सी जी एस टी और एक पे करेंगे एस जी एस टी, तो उसके लिए आप लिखेंगे by input S G S T, six percent आएगा टेन थाउजेंड का सिक्स हंड्रेड। नेक्स्ट ट्रांजैक्शन है एट्थ मई को सोल्ड गुड्स, यहाँ पर गुड्स बेची और यहाँ पर किसको बेची ये तो नहीं बताया गया, तो इसका मतलब ये भी हमने नगद बेची है, यानी कि ये बिजनेस के लिए रिसिप्ट है, इसे रिसिप्ट साइड में रिकॉर्ड करेंगे। तो एट्थ मई को गुड्स बेची गई तो उसके लिए आप लिखेंगे यहाँ पर टू सेल्स अकाउंट, और सेल हुई है फिफ्टीन थाउजेंड की, तो कैश वाले कॉलम में यहाँ पर लिख लेंगे फिफ्टीन थाउजेंड। और इस पर हमने सी जी एस टी और S G S T collect किया, तो इसकी एंट्री भी आप एट्थ मई को रिसिप्ट साइड में करेंगे। तो उसके लिए आप लिखेंगे, जब देखिए गुड्स हम बेचते हैं तो यहाँ पर जो सी जी एस टी कलेक्ट करेंगे उसके साथ लिखते हैं आउटपुट, तो यहाँ पर आप लिख लेंगे आउटपुट सी जी एस टी, और ये हमने कलेक्ट किया सिक्स परसेंट, तो फिफ्टीन थाउजेंड का सिक्स परसेंट आएगा नाइन हंड्रेड। इसी तरह से यहाँ पर हमने कलेक्ट किया है S G S T six percent, तो उसके लिए भी हम लिखेंगे टू आउटपुट और साथ में लिख लेंगे S G S T, fifteen thousand का सिक्स परसेंट आएगा नाइन हंड्रेड। नेक्स्ट है हमारे पास टेंथ मई को, यहाँ पर हमें समीर से फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड मिले और उसको हमने डिस्काउंट दिया फाइव हंड्रेड, तो इस डिस्काउंट की एंट्री तो हम cash book में नहीं करेंगे, लेकिन जो समीर से फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड मिले हैं इसे हम रिसिप्ट साइड में रिकॉर्ड करेंगे क्योंकि पैसा बिजनेस में आया है। तो टेंथ मई को आप यहाँ पर लिखेंगे टू समीर, तो समीर से मिला है फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड।
अब देखिए इस डिस्काउंट अलाउ की एंट्री इस cash book में तो नहीं करनी, बट इसकी एंट्री आप वर्किंग नोट में करेंगे इस cash book के बाद। तो अभी के लिए हम वर्किंग नोट यहाँ पर प्रिपेयर कर लेते हैं, एक बार बाद में इसे रेज कर देंगे। तो यहाँ पर पैसा हमें समीर से मिला है, तो समीर ने खोया है, तो समीर होना है यहाँ पर क्रेडिट, तो समीर को तो कर दीजिए क्रेडिट। और ये डिस्काउंट हमने समीर को दिया है, ये बिजनेस के लिए एक्सपेंसेस है, तो ये एक्सपेंसेस है तो इसे आप डेबिट करेंगे। तो यहाँ पर डिस्काउंट अलाउ क्या हो जाएगा, डेबिट, और ये एंट्री आप करेंगे फाइव हंड्रेड से। तो ये आपका फर्स्ट वर्किंग नोट रहेगा और यहाँ पर आप डेट डाल देंगे। ये डेट थी हमारी टेंथ में, तो आप यहाँ पर लिख लेंगे two thousand twenty three May ten को ये एंट्री आपने की है। और ये एंट्री आपने क्यों की है इसका नरेशन आप यहाँ पर लिख देंगे। नेक्स्ट है हमारे पास मई अठारह को पेड टू वरुण, वरुण को हमने पेमेंट की नाइन थाउजेंड एट हंड्रेड और वरुण से डिस्काउंट मिला है यहाँ पर टू हंड्रेड। तो अब हमने पेमेंट की है वरुण को, तो इसकी एंट्री आप पेमेंट साइड में करेंगे यहाँ पर अठारह मई को, तो आप यहाँ पर लिखेंगे बाय वरुण। तो वरुण को पेमेंट की गई नाइन थाउजेंड एट हंड्रेड की और ये डिस्काउंट मिला है टू हंड्रेड, इसे आप यहाँ पर रिकॉर्ड नहीं करेंगे, इसे भी आप वर्किंग नोट में रिकॉर्ड करेंगे। तो सेकंड वर्किंग नोट मैं आपको यहाँ बता देता हूँ कैसे करना है। ये आपने टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में अठारह मई को एंट्री करनी है, तो यहाँ पर लिख लेंगे मई अठारह। अब यहाँ पर डिस्काउंट मिला है वरुण से, तो ये बिजनेस के लिए इनकम है, तो इसे तो कर देंगे क्रेडिट, क्रेडिट में लिख लेंगे टू डिस्काउंट रिसीव्ड अकाउंट। और ये डिस्काउंट किसने दिया, वरुण ने, तो वरुण हो जाएगा यहाँ पर डेबिट और अमाउंट लेंगे टू हंड्रेड, तो ये एंट्री करेंगे आप टू हंड्रेड से। तो इस तरह से ये डिस्काउंट वाली एंट्रीज आपने ओनली वर्किंग नोट में करनी है, इसे cash book में रिकॉर्ड नहीं किया जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास ट्वेंटी फिफ्थ मई को हमने रेंट की पेमेंट की टू थाउजेंड और सी जी एस टी और S G S T six percent और सिक्स परसेंट पे किए। तो ट्वेंटी फिफ्थ को भी हमने पेमेंट की है रेंट के लिए, तो आप लिखेंगे बाय रेंट और रेंट की पेमेंट की है टू थाउजेंड, तो यहाँ पर लिख लेंगे टू थाउजेंड। और इन पर सी जी एस टी और एस जी एस टी पे किए, तो उसके लिए आप लिखेंगे यहाँ पर ट्वेंटी फिफ्थ मई को बाय इनपुट सी जी एस टी, तो सी जी एस टी पेमेंट हुआ यहाँ पर सिक्स परसेंट, टू थाउजेंड का सिक्स परसेंट आएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी। इसी तरह से आपने यहाँ पर पेमेंट करनी है एस जी एस टी के लिए सिक्स परसेंट, तो एस जी एस टी भी सिक्स परसेंट है, तो उसके लिए लिखेंगे by input S G S T, two thousand का सिक्स परसेंट आएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी। तो अब इन वर्किंग नोट को यहाँ से रेज कर देते हैं। और लास्ट है थर्टी फर्स्ट मई को paid to Ravi general store, आपने रवि जनरल स्टोर को फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड की पेमेंट की in full settlement of their account of rupees six thousand. आपने रवि जनरल स्टोर को सिक्स थाउजेंड देना था, बट उसकी पेमेंट की आपने full and final five thousand eight hundred, तो इसका मतलब यहाँ पर रवि जनरल स्टोर से टू हंड्रेड का डिस्काउंट मिला। तो थर्टी फर्स्ट मई को भी आपने पेमेंट की है रवि जनरल स्टोर को, तो आप यहाँ पर लिख लेंगे बाय रवि जनरल स्टोर, और इसको आपने पेमेंट की है फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड की। तो यहाँ पर जो टू हंड्रेड डिस्काउंट है उसे भी cash book में रिकॉर्ड नहीं करना, उसे आप वर्किंग नोट में रिकॉर्ड करेंगे। तो तीसरा वर्किंग नोट आपका होगा यहाँ पर देखिए टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में मई थर्टी फर्स्ट को एंट्री करेंगे। यहाँ पर देखिए डिस्काउंट मिला है टू हंड्रेड, तो ये बिजनेस के लिए क्या होगी, इनकम। तो इसे कर देना है आपने credit to discount received account लिख करके। और ये डिस्काउंट मिला है रवि जनरल स्टोर से, तो यहाँ पर रवि जनरल स्टोर क्या हो जाएगा, डेबिट। तो रवि जनरल स्टोर को आप डेबिट करेंगे और ये एंट्री करेंगे टू हंड्रेड से। तो हमने सभी ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड कर लिया है। तो ये था वर्किंग नोट, इसे भी यहाँ से रेज कर देते हैं। अब आपको इस cash book में बैलेंस फाइंड करना है। तो पहले देखेंगे डेबिट साइड का टोटल ज़्यादा है या क्रेडिट साइड का। तो यहाँ पर आप देखेंगे डेबिट साइड का टोटल ज़्यादा है, तो पहले आप इसका टोटल करेंगे। तो डेबिट साइड का टोटल हमारे पास आएगा यहाँ पर fifty two thousand three hundred. अब इसी टोटल को आप यहाँ पर लिखेंगे fifty two thousand three hundred. अब इस fifty two thousand three hundred में से इन सभी को लेस करेंगे और वो आएगा यहाँ पर हमारा बैलेंस। तो उसके लिए आपने लिखना है बाय बैलेंस कैरिड डाउन। तो fifty two thousand three hundred में से इन सभी को लेस करने पर हमारे पास आएगा twenty three thousand two hundred sixty. अब आप इस बैलेंस को थर्टी फर्स्ट मई के बाद जब जून मंथ स्टार्ट होगा तो इसे आगे फॉरवर्ड करेंगे फर्स्ट जून को। तो ये बैलेंस जब आगे जाएगा तो आप लिखेंगे यहाँ पर टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, और ये बैलेंस आया था twenty three thousand two hundred sixty, तो इसे आगे ले आएंगे। चलिए अब सीखेंगे double column cash book, जिसमें कैश और बैंक के कॉलम होंगे। तो चलिए इसके लिए चलते हैं नेक्स्ट पेज पर। नेक्स्ट है हमारे पास double column cash book, जिसमें कैश और बैंक के कॉलम होंगे। तो लास्ट क्वेश्चंस की तरह ही आपने यहाँ पर cash book का फॉर्मेट तैयार करना है। यहाँ पर आप टू कॉलम तैयार करेंगे। लास्ट क्वेश्चंस में तो यहाँ पर हमने ओनली कैश का कॉलम बनाया था, अब साथ में आपने बैंक का कॉलम भी प्रिपेयर करना है, रिसिप्ट साइड में भी और पेमेंट साइड में भी। अब हमारे बिजनेस में अगर कैश आएगा तो उसे आप कैश कॉलम में लिखेंगे रिसिप्ट साइड में, और जब कैश जाएगा उसे पेमेंट साइड में कैश वाले कॉलम में लिखेंगे। और जिन ट्रांजैक्शन से हमारे बिजनेस का जो बैंक अकाउंट है उसका बैलेंस बढ़ेगा यानी कि इंक्रीज होगा, उसे रिसिप्ट साइड में बैंक कॉलम में रिकॉर्ड करेंगे। और जिन ट्रांजैक्शन से पैसा हमारे बिजनेस के बैंक अकाउंट में से जाएगा उसे आप पेमेंट साइड में बैंक वाले कॉलम में रिकॉर्ड करेंगे। तो ये cash book हमने दो हज़ार तेईस जून मंथ के लिए प्रिपेयर करना है। तो सबसे पहले आप डेट वाले कॉलम में यहाँ पर लिख लेंगे दो हज़ार तेईस और यहाँ पर मंथ लिख लेंगे जून। इसी तरह यहाँ भी दो हज़ार तेईस और यहाँ पर लिख लेंगे जून। तो फर्स्ट जून को आपको यहाँ पर बैलेंस गिवन है, तो इन बैलेंस को आप यहाँ पर लिखेंगे फर्स्ट जून को।
इसके लिए हम लिखते हैं टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। यहाँ पर कैश का बैलेंस गिवन है सिक्स थाउजेंड, इसे कैश वाले कॉलम में लिखेंगे। और ये बैंक का बैलेंस गिवन है, इसे बैंक वाले कॉलम में यहाँ पर लिखेंगे। ये है फिफ्टीन थाउजेंड, तो यहाँ पर आप लिखेंगे फिफ्टीन थाउजेंड। नेक्स्ट है फोर्थ जून को सोल्ड गुड्स फॉर कैश, यहाँ पर गुड्स सेल की गई कैश, तो बिजनेस में कैश आया सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो फोर्थ जून की एंट्री आप रिसिप्ट साइड में करेंगे क्योंकि बिजनेस में कैश आया है। और ये कैसे आया, यहाँ पर आपने गुड्स बेची तो उसके लिए आप लिखेंगे टू सेल्स, और ये आया है सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, ये कैश आया है तो कैश वाले कॉलम में लिखेंगे। नेक्स्ट है सिक्स्थ जून को रिसीव्ड फ्रॉम कमल, कमल से मिला फाइव थाउजेंड कैश, तो सिक्स्थ जून की एंट्री भी रिसिप्ट साइड में होगी। और ये कैश आया है कमल से, तो आप लिखेंगे टू कमल, और ये आया है फाइव थाउजेंड, तो कैश वाले कॉलम में लिखेंगे फाइव थाउजेंड। नेक्स्ट है हमारे पास एट्थ जून को सैलरी पेड बाय चेक। अब देखिए सैलरी की पेमेंट चेक से की गई, तो ये पैसा बिजनेस के बैंक अकाउंट में से जाएगा, तो इसे आप पेमेंट साइड में यहाँ पर एट्थ जून को रिकॉर्ड करेंगे और इसके लिए आप लिखेंगे बाय, ये पेमेंट की है सैलरी के लिए तो आप लिखेंगे बाय सैलरी। और ये बिजनेस के बैंक अकाउंट में से पैसा निकला तो इसकी एंट्री आप बैंक कॉलम में करेंगे सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, तो यहाँ पर लिखेंगे six thousand six hundred. Next है हमारे पास टेंथ जून को देखिए received a cheque from Jatin and immediately deposit into bank. तो यहाँ पर जतिन से चेक मिला फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का और इसे इमीडिएटली आपने बैंक में डिपॉजिट किया। तो यहाँ पर जतिन से चेक मिला है तो इससे जो बिजनेस का बैंक अकाउंट है उसका बैलेंस इंक्रीज होगा, तो ये रिसिप्ट है, इसे रिसिप्ट साइड में टेंथ जून को रिकॉर्ड करेंगे। और ये चेक मिला है जतिन से तो लिखेंगे टू जतिन, और ये चेक था फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का, तो ये बैंक में डिपॉजिट हुआ उसी दिन, तो आप बैंक वाले कॉलम में लिख लेंगे five thousand six hundred. Next है फिफ्टीन जून को कैश परचेजेज एट थाउजेंड, यहाँ पर नगद गुड्स खरीदी गई एट थाउजेंड की, तो बिजनेस से कैश गया। तो फिफ्टीन जून में आपने पेमेंट की है गुड्स परचेज की, तो उसके लिए आप लिखेंगे बाय परचेजेज, और यहाँ से कैश गया एट थाउजेंड, तो आप इसे कैश वाले कॉलम में लिखेंगे। नेक्स्ट है ट्वेंटी फर्स्ट जून को cash sale seven thousand eight hundred, यहाँ पर आपने ट्वेंटी फर्स्ट जून को नगद गुड्स बेची हैं तो यहाँ से बिजनेस में कैश आएगा, तो इसे आप यहाँ पर लिखेंगे टू सेल्स अकाउंट, और यहाँ पर पैसा आया है seven thousand eight hundred cash, तो कैश वाले कॉलम में लिखेंगे सेवन थाउजेंड एट हंड्रेड। फिर नेक्स्ट देखिए ट्वेंटी सिक्स्थ जून को received a cheque from Ravi, Ravi से चेक मिला फोर थाउजेंड एट हंड्रेड का। और नेक्स्ट ट्वेंटी एट्थ जून को बताया गया है कि रवि का चेक बैंक में डिपॉजिट किया गया, तो इसका मीनिंग ट्वेंटी सिक्स्थ जून को ये चेक बैंक में डिपॉजिट नहीं हुआ, तो इसलिए ट्वेंटी सिक्स्थ को जब ये चेक बैंक में डिपॉजिट ही नहीं हुआ तो इसकी एंट्री cash book में नहीं होगी, तो इसकी एंट्री आप वर्किंग नोट में करेंगे।
एक बार के लिए वर्किंग नोट को हम यहाँ पर प्रिपेयर कर लेते हैं। तो देखिए फर्स्ट वर्किंग नोट में आपने टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में जून छब्बीस को एंट्री करनी है। हमने जर्नल चैप्टर में पढ़ा था जब चेक मिलता है उसी दिन बैंक में डिपॉजिट नहीं होता, तो हम क्या डेबिट करते हैं यहाँ पर चेक इन हैंड, कि चेक हमारे पास है, डेबिट हो जाएगा। और ये चेक किसने खोया, रवि ने, तो रवि को कर देंगे यहाँ पर क्रेडिट। और ये चेक था फोर थाउजेंड एट हंड्रेड का, तो एंट्री करेंगे फोर थाउजेंड एट हंड्रेड से। अब नेक्स्ट देखिए ट्वेंटी एट्थ जून को ये चेक बैंक में डिपॉजिट हुआ, तो ये चेक जब बैंक में डिपॉजिट होगा तो ये रिसिप्ट होगी बिजनेस के लिए, तो ट्वेंटी एट्थ को आप एंट्री यहाँ पर करेंगे। तो जब ये चेक बिजनेस में आया था तो हमने इसके लिए यूज़ किया था चेक इन हैंड। जब इसे बैंक में डिपॉजिट करेंगे तो यहाँ पर आप लिखेंगे टू चेक इन हैंड, और ये चेक है फोर थाउजेंड एट हंड्रेड का, तो बैंक वाले कॉलम में आप लिख लेंगे फोर थाउजेंड एट हंड्रेड। तो ये तो हमारा वर्किंग नोट था, इसे रेज कर देते हैं यहाँ से। नेक्स्ट है हमारे पास ट्वेंटी नाइन्थ जून को जतिन का चेक बैंक ने वापस किया क्योंकि वो चेक डिसऑनर हो गया। अब देखिए जो जतिन का चेक था वो हमें टेंथ जून को मिला था फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का, उसी दिन बैंक में डिपॉजिट किया गया था, तो उसके लिए हमने ये एंट्री की थी। तो हमने जर्नल चैप्टर में पढ़ा था जब भी चेक डिसऑनर होगा तो जो एंट्री आपने की है उसे कैंसिल कर दीजिए। यहाँ पर ये एंट्री हमने डेबिट साइड में की है, तो अब हम इसे कैंसिल करने के लिए इसकी एंट्री क्रेडिट साइड में करेंगे। तो पहले लिखा था टू जतिन, तो अब लिखेंगे आप बाय जतिन। पहले आपने इसके लिए जो अमाउंट थी बैंक के डेबिट कॉलम में लिखी थी, अब आप बैंक के क्रेडिट कॉलम में लिखेंगे। अमाउंट कितना था फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। Last है हमारे पास थर्टीएथ जून को paid in to bank rupees five thousand. यहाँ पर हमने बैंक में फाइव थाउजेंड डिपॉजिट किया, तो ये कैश हमने बैंक में डिपॉजिट किया है, तो ये कहाँ से आया, ये हमने बिजनेस में से कैश निकाला फाइव थाउजेंड और इसे हम लेकर गए बैंक में और बैंक में डिपॉजिट किया, तो इसे आप बैंक के डेबिट साइड में यानी कि यहाँ पर रिकॉर्ड करेंगे। तो ये एंट्री दोनों तरफ होगी थर्टीएथ जून वाली, तो यहाँ पर आप लिख लेंगे ये कैश आपने क्यों निकाला है बैंक के लिए, तो यहाँ पर आप लिखेंगे बाय बैंक अकाउंट। और ये बैंक में डिपॉजिट हुआ है, ये कहाँ से आया, ये हमने कैश निकाला है बिजनेस में से, तो यहाँ पर लिख लेंगे टू कैश। जो एंट्री cash book की दोनों साइड में होती है उसे कॉन्ट्रा एंट्री कहते हैं। उसके लिए आप लेजर फोलियो में इस ट्रांजैक्शन के बिल्कुल सामने यहाँ पर सी लिख देंगे और इस ट्रांजैक्शन के सामने बिल्कुल लेजर फोलियो में आप सी लिख लेंगे। सी का मीनिंग यहाँ पर कॉन्ट्रा एंट्री है कि ये एंट्री हमने दोनों साइड की है। अब हम यहाँ पर बैलेंस फाइंड करेंगे। पहले कैश का बैलेंस फाइंड करेंगे, उसके लिए आप देखेंगे कैश की डेबिट साइड ज़्यादा है या कैश की क्रेडिट साइड। तो यहाँ पर आप देखेंगे कैश की डेबिट साइड ज़्यादा है, तो पहले आप इसका टोटल लगाएंगे। तो कैश कॉलम का डेबिट साइड का टोटल हमारे पास आया है thirty five thousand three hundred. अब इसी टोटल को आप यहाँ पर कैश वाले कॉलम में लिख लेंगे thirty five thousand three hundred.
अब यहाँ पर थर्टीएथ जून को हम बैलेंस फाइंड करेंगे, उसके लिए आप लिखेंगे यहाँ पर बाय बैलेंस कैरिड डाउन। तो thirty five thousand three hundred में से इन दोनों को लेस करेंगे तो वो हमारे पास आएगा twenty two thousand three hundred. अब इसी तरह से बैंक का बैलेंस फाइंड करना है, उसके लिए देखना है बैंक की डेबिट साइड का टोटल ज़्यादा है या क्रेडिट साइड का। तो यहाँ पर इसकी डेबिट साइड का टोटल ज़्यादा है तो पहले आप इसका टोटल करेंगे, तो इस साइड का टोटल हमारे पास आएगा यहाँ पर थर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड। अब इसी टोटल को आप यहाँ पर लिखेंगे थर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड को, तो थर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड में से इन दोनों को माइनस करेंगे तो यहाँ पर बैलेंस आएगा एटीन थाउजेंड टू हंड्रेड। अब ये बैलेंस जून मंथ के बाद जब जुलाई मंथ स्टार्ट होगा तो आप इसे आगे लेकर आएंगे, यानी कि फॉरवर्ड करेंगे। उसके लिए लिखेंगे to balance brought down. Cash का बैलेंस कैश वाले कॉलम में लिखेंगे twenty two thousand three hundred, bank का बैलेंस बैंक वाले कॉलम में लिखेंगे एटीन थाउजेंड टू हंड्रेड। अब हम double column cash book का एक और क्वेश्चन करेंगे। चलिए इसके लिए नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, इसमें भी हमें cash book प्रिपेयर करना है जिसमें कैश और बैंक के कॉलम होंगे। ये cash book हमने दो हज़ार तेईस जुलाई मंथ के लिए प्रिपेयर करना है। तो सबसे पहले हम डेट वाले कॉलम में यहाँ पर लिख लेंगे दो हज़ार तेईस और यहाँ भी डेट वाले कॉलम में दो हज़ार तेईस, और ये जुलाई मंथ का है तो यहाँ पर लिख लेंगे हम जुलाई और यहाँ भी जुलाई। तो फर्स्ट जुलाई को हमें दिया है कैश इन हैंड और बैंक ओवरड्राफ्ट। देखिए जो कैश इन हैंड है ये कैश का बैलेंस गिवन है, तो फर्स्ट जुलाई को आप रिसिप्ट साइड में यानी कि डेबिट साइड में cash book की यहाँ पर लिखेंगे जो कैश का बैलेंस गिवन है उसके लिए टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, और ये कैश का बैलेंस गिवन है फिफ्टी थाउजेंड, तो कैश कॉलम में यहाँ पर लिख लेंगे फिफ्टी थाउजेंड। नेक्स्ट हमें गिवन है बैंक ओवरड्राफ्ट फोर्टी थाउजेंड। देखिए अगर यहाँ हमें दिया होता कैश एट बैंक, वो तो बैंक का फेवरेबल बैलेंस होता, उसे हम यहाँ पर रिसिप्ट साइड में रिकॉर्ड करते बैंक कॉलम में। लेकिन बैंक ओवरड्राफ्ट जो है वो बैंक का एडवर्स बैलेंस है यानी कि नेगेटिव बैलेंस, इसे हम cash book की क्रेडिट साइड में रिकॉर्ड करेंगे फर्स्ट जुलाई को, तो इसके लिए लिखेंगे यहाँ पर बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, और ये हमें दिया है फोर्टी थाउजेंड, तो बैंक वाले कॉलम में आप यहाँ पर लिख लेंगे फोर्टी थाउजेंड। नेक्स्ट है फिफ्थ जुलाई को हमें बताया है sold goods for cash fifty thousand. यहाँ पर कैश सेल हुई फिफ्टी थाउजेंड की, तो ये बिजनेस में कैश आएगा फिफ्टी थाउजेंड, तो ये है बिजनेस के लिए रिसिप्ट। इसे आप रिसिप्ट साइड में फिफ्थ जुलाई को रिकॉर्ड करेंगे। यहाँ पर कैसे आया ये कैश, हमने सेल की, तो लिखेंगे टू सेल्स, और ये कैश आया है फिफ्टी थाउजेंड, तो कैश वाले कॉलम में आप यहाँ पर लिखेंगे फिफ्टी थाउजेंड।
नेक्स्ट है सिक्स्थ जुलाई को purchased goods from Ram, Ram से ट्वेंटी थाउजेंड की गुड्स परचेज की। तो यहाँ ये नहीं बताया गया कि राम से ये गुड्स हमने कैश परचेज की हैं, तो इसलिए ये माना जाएगा कि राम से हमने उधार गुड्स परचेज की हैं, यानी कि क्रेडिट। तो इसके लिए हमने कोई भी पेमेंट नहीं किया तो इसे cash book में रिकॉर्ड नहीं करेंगे क्योंकि ये क्रेडिट ट्रांजैक्शन है। लेकिन इसकी एंट्री हम वर्किंग नोट में शो करेंगे। आप इस cash book के बाद वर्किंग नोट प्रिपेयर करेंगे, वहां पर इसकी एंट्री दिखाएंगे। अभी के लिए हम यहाँ पर वर्किंग नोट इसका प्रिपेयर कर लेते हैं और बाद में इसे रेज कर देंगे यहाँ से। तो ये हमारा फर्स्ट वर्किंग नोट है। देखिए टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में आपने जुलाई सिक्स्थ को ये एंट्री करनी है। यहाँ पर आपने गुड्स परचेज की है राम से क्रेडिट ट्वेंटी थाउजेंड की, तो इसके लिए क्या जर्नल एंट्री होगी। देखिए आपने गुड्स परचेज की है तो परचेजेज अकाउंट डेबिट होगा, ये बिजनेस के लिए एक्सपेंसेस है। और गुड्स किसने खोई है, राम ने, तो राम गिवर है, खोने वाला आदमी क्रेडिट हो जाएगा। और अमाउंट है ट्वेंटी थाउजेंड, तो ये एंट्री आप करेंगे ट्वेंटी थाउजेंड से। नेक्स्ट है हमारे पास एट्थ जुलाई को received from Om fifteen thousand, Om से कैश रिसीव हुआ फिफ्टीन थाउजेंड, तो ये बिजनेस के लिए रिसिप्ट है, इसे रिसिप्ट साइड में रिकॉर्ड करेंगे यहाँ पर एट्थ जुलाई को। तो ये पैसा ओम से आया है तो लिखेंगे टू ओम, और ये कैश आया है फिफ्टीन थाउजेंड, तो इसे कैश वाले कॉलम में यहाँ पर लिखेंगे फिफ्टीन थाउजेंड। नेक्स्ट एंट्री भी एट्थ जुलाई को है, cheque issue to Ram in full settlement nineteen thousand eight hundred. देखिए हमने राम से गुड्स परचेज की थी ट्वेंटी थाउजेंड की और इसको फुल सेटलमेंट में हमने पेमेंट की है नाइनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड। तो हमने राम को देना था ट्वेंटी थाउजेंड और इसको चेक इशू किया नाइनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड का, तो हमने टू हंड्रेड राम को कम दिए, तो इसका मतलब ये टू हंड्रेड राम से डिस्काउंट मिला। पहले एंट्री करते हैं, एट्थ जुलाई को हमने राम को चेक से पेमेंट की है, उसके लिए देखिए पेमेंट साइड में लिखेंगे एट्थ जुलाई को बाय राम। अब राम को चेक दिया है तो बैंक वाले कॉलम में लिखेंगे अमाउंट नाइनटीन थाउजेंड एट hundred का। अब जो टू हंड्रेड का डिस्काउंट है उसकी जर्नल एंट्री आप वर्किंग नोट में करेंगे जुलाई एट को, ये आपका सेकंड वर्किंग नोट है। अब देखिए यहाँ पर राम से डिस्काउंट मिला है तो डिस्काउंट मिला है तो ये बिजनेस के लिए इनकम है और इनकम को क्या करेंगे क्रेडिट, उसके लिए लिखेंगे टू डिस्काउंट रिसीव्ड अकाउंट, और ये डिस्काउंट हमें राम से मिला है तो राम हो जाएगा यहाँ पर डेबिट, और ये एंट्री हम करेंगे टू हंड्रेड से। नेक्स्ट है हमारे पास ट्वेल्थ जुलाई को received a cheque from Manav and deposited into bank rupees twenty five thousand. तो यहाँ पर मानव से चेक मिला है और उसे हमने बैंक में डिपॉजिट किया, तो ये बिजनेस में रिसिप्ट है तो इसकी एंट्री आप रिसिप्ट साइड में करेंगे। तो ये चेक हमें मिला है मानव से तो लिखेंगे टू मानव, और चेक मिला और उसे बैंक में उसी दिन डिपॉजिट भी किया तो बैंक वाले कॉलम में यहाँ पर आप लिख देंगे twenty five thousand. Next entry है फिफ्टीन जुलाई को paid income tax by cheque rupees twenty thousand. अब देखिए ये जो इनकम टैक्स है ये प्रोपराइटर का पर्सनल एक्सपेंसेस है, यानी कि उसकी ड्राइंग है, और यहाँ पर उसने अपना इनकम टैक्स चेक से पेमेंट किया है ट्वेंटी थाउजेंड, तो ये हो गई पेमेंट। तो आप पेमेंट साइड में फिफ्टीन जुलाई को एंट्री करेंगे। ये ड्राइंग की है प्रोपराइटर ने तो लिखेंगे बाय ड्राइंग्स, और इसके लिए चेक पे किया है ट्वेंटी थाउजेंड का तो बैंक वाले कॉलम में लिखेंगे ट्वेंटी थाउजेंड। नेक्स्ट है हमारे पास थर्टी फर्स्ट जुलाई को deposited into bank the entire balance after remaining ten thousand cash in business. इसका मीनिंग है कि बिजनेस में जो भी कैश है उसमें टेन थाउजेंड हमने बिजनेस में रखना है और जो सरप्लस अमाउंट है यानी कि टेन थाउजेंड से ज़्यादा उसे आप बैंक में डिपॉजिट करेंगे। तो इस एंट्री को समझने के लिए इन वर्किंग नोट को यहाँ से रेज कर लेते हैं। अब आप सबसे पहले देखेंगे बिजनेस में कैश कितना है। तो रिसिप्ट साइड में देखिए कैश कितना आया पहले, तो डेबिट साइड में कैश कॉलम का टोटल करेंगे तो हमारे पास यहाँ पर इन तीनों का टोटल आएगा वन लाख फिफ्टीन थाउजेंड। अब इसमें से आपको माइनस करना है जो कैश गया है। देखिए पेमेंट साइड में कैश कितना गया है, कुछ भी नहीं, तो माइनस कुछ भी नहीं करना। तो इसका मतलब बिजनेस में कैश कितना है वन लाख फिफ्टीन थाउजेंड। हमें क्वेश्चन में बताया है कि हमने कैश बिजनेस में कितना रखना है टेन थाउजेंड, तो टेन थाउजेंड कैश इसमें से हम बिजनेस में रखेंगे, वो माइनस कर देंगे। तो सरप्लस अमाउंट कितना है देखिए बिजनेस में cash one lakh fifteen thousand minus ten thousand यानी कि वन लाख फाइव थाउजेंड। तो इस अमाउंट को हम बैंक में डिपॉजिट करेंगे। तो इसके लिए यहाँ पर कैश हम निकालेंगे वन लाख फाइव थाउजेंड और इसे बैंक में डिपॉजिट कर देंगे यहाँ पर वन लाख फाइव थाउजेंड। तो थर्टी फर्स्ट जुलाई को यहाँ पर हम एंट्री करेंगे। ये हमने कैश क्यों निकाला है, बैंक के लिए, बैंक में डिपॉजिट करना है, तो आप लिखेंगे बाय बैंक अकाउंट। और ये बैंक में डिपॉजिट हुआ थर्टी फर्स्ट जुलाई को, ये कहाँ से आया, ये हमने कैश निकाला है, तो यहाँ पर लिखेंगे टू कैश अकाउंट। तो ये हमारा रफ काम था, इसे रेज कर देते हैं यहाँ से। ये एंट्री दोनों तरफ हुई है तो ये है कॉन्ट्रा एंट्री। इसके लिए हम यहाँ पर लिख लेंगे लेजर फोलियो वाले कॉलम में सी और यहाँ भी सी। नेक्स्ट अब हम कैश और बैंक के बैलेंस फाइंड करेंगे। तो सबसे पहले डेबिट साइड में कैश कॉलम का टोटल लगाएंगे। तो यहाँ पर इसका टोटल आ रहा है हमारे पास वन लाख फिफ्टीन थाउजेंड। अब इसी टोटल को क्रेडिट साइड में कैश वाले कॉलम में आप यहाँ पर लिखेंगे वन लाख फिफ्टीन थाउजेंड। तो वन लाख फिफ्टीन थाउजेंड में से one lakh five thousand less करेंगे तो ये आएगा टेन थाउजेंड और ये है कैश का बैलेंस। तो आप इसके लिए थर्टी फर्स्ट जुलाई को लिखेंगे यहाँ पर by balance carried down. Next हम बैंक का बैलेंस फाइंड करेंगे। तो यहाँ भी बैंक की जो डेबिट साइड है वो क्रेडिट साइड से ज़्यादा है, तो पहले डेबिट साइड का टोटल करेंगे बैंक का यहाँ पर। तो इनका टोटल आ रहा है हमारे पास यहाँ पर वन लाख थर्टी थाउजेंड। अब इसी टोटल को आप यहाँ पर लिखेंगे वन लाख थर्टी थाउजेंड को। तो वन लाख थर्टी थाउजेंड में से इन सभी को माइनस करने पर हमारे पास यहाँ पर आएगा फिफ्टी थाउजेंड टू हंड्रेड। तो ये आया है बैंक का बैलेंस। तो थर्टी फर्स्ट जुलाई के बाद नेक्स्ट मंथ स्टार्ट होगा यहाँ से अगस्त फर्स्ट, और ये बैलेंस हम आगे लेकर जाएंगे तो हम यहाँ पर लिखेंगे टू बैलेंस brought down. Cash का बैलेंस आएगा यहाँ पर टेन थाउजेंड और बैंक का बैलेंस फॉरवर्ड करेंगे fifty thousand two hundred. Next अब हम petty cash book prepare करना सीखेंगे, इसके लिए चलते हैं नेक्स्ट पेज पर। नेक्स्ट है हमारे पास petty cash book. देखिए सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि petty cash book होती क्या है। अब देखिए बिजनेस का साइज छोटा हो या बड़ा हो, हर टाइप के बिजनेस में कुछ ऐसी पेमेंट्स होती हैं जो बार बार होती हैं और वो छोटे मोटे खर्चों के लिए होती हैं, जैसे stationery, cartage, postage and courier charges, wages, इस तरह से। अगर इन एंट्रीज को मेन कैशियर cash book में ही रिकॉर्ड करेगा बार बार तो उसका जो बर्डन है वो बढ़ जाएगा। तो इसके लिए जो मेन कैशियर है वो ये एंट्रीज नहीं करता, बल्कि इसके लिए हम एक नया एम्प्लॉई अपॉइंट करते हैं पेटी कैशियर, यानी कि उसे छोटे मोटे खर्चों की पेमेंट के लिए हमने अपॉइंट किया है और उसे वो रिकॉर्ड करेगा petty cash book में। तो पेटी कैशियर को मेन कैशियर से हर मंथ की स्टार्ट में कुछ अमाउंट दे दी जाती है और उसमें से वो छोटे छोटे खर्चे करता रहता है। तो petty cashier petty cash book को कैसे प्रिपेयर करता है, देखिए इसका फॉर्मेट है हमारे पास। यहाँ पर लिखेंगे सबसे पहले आप अमाउंट रिसीव्ड, फिर लिखना है cash book फोलियो, फिर डेट का कॉलम, फिर पर्टिकुलर्स, रिसिप्ट और पेमेंट दोनों पर्टिकुलर्स अब आप यहाँ पर लिखेंगे। फिर आता है वाउचर नंबर, फिर टोटल पेमेंट्स। ये पेमेंट आपने किसके लिए की है उसको आप यहाँ पर अलग से लिखेंगे। आपका पेमेंट अगर स्टेशनरी के लिए है तो उसे स्टेशनरी में दिखाएंगे, कार्टेज की पेमेंट है उसे कार्टेज में, इसी तरह से कन्वेंसिंग है तो उसे कन्वेंस में दिखाएंगे, पोस्टेज एंड कुरियर चार्जेस आप यहाँ पर दिखाएंगे। इसी तरह वेजेस का पेमेंट यहाँ पर आएगा और जो पेमेंट इनमें से नहीं है उसको आप यहाँ पर दिखाएंगे मिसलेनियस या सन्ड्री एक्सपेंसेस में। तो ये petty cash book हमने दो हज़ार तेईस मई मंथ का प्रिपेयर करना है। तो डेट वाले कॉलम में आप यहाँ पर लिखेंगे दो हज़ार तेईस और यहाँ पर लिख लेंगे मई। फर्स्ट मई को पेटी कैशियर को कैश रिसीव हुआ मेन कैशियर से फिफ्टीन थाउजेंड, तो इसके लिए आप फर्स्ट मई को यहाँ पर लिखेंगे टू कैश, मेन कैशियर से कैश आया है यहाँ पर फिफ्टीन थाउजेंड, तो इसे आप अमाउंट वाले कॉलम में रिसिप्ट साइड में लिख लेंगे यहाँ पर फिफ्टीन थाउजेंड। नेक्स्ट है देखिए फोर्थ मई को स्टेशनरी परचेज की और उसके लिए पेमेंट की एट हंड्रेड, तो फोर्थ मई को आप एंट्री करेंगे। देखिए ये पेमेंट की एंट्री है तो लिखेंगे बाय, ये आपने स्टेशनरी की पेमेंट की है तो लिखेंगे बाय स्टेशनरी और इसके लिए टोटल पेमेंट की है आपने एट हंड्रेड। तो ये एक्सपेंसेस है स्टेशनरी का, तो इसे आप यहाँ पर स्टेशनरी वाले कॉलम में भी लिखेंगे। नेक्स्ट है हमारे पास seventh paid cartage seven hundred, तो सेवन्थ मई को पेमेंट की गई कार्टेज के लिए, तो आप यहाँ पर लिख लेंगे बाय कार्टेज और इसकी टोटल पेमेंट आपने की है सेवन हंड्रेड, तो ये जाएगा अब कार्टेज में यहाँ पर सेवन हंड्रेड।
नेक्स्ट है एट्थ मई को बस फेयर टू हंड्रेड पे किया, तो एट्थ मई को आपने यहाँ पर पेमेंट की है बस फेयर के लिए, यानी कि बस का किराया दिया टू हंड्रेड, टोटल पेमेंट में आएगा टू हंड्रेड। अब देखिए आने जाने में जो बस या टैक्सी का जो किराया है उसको हम दिखाते हैं कन्वेंस में, तो यहाँ पर आप लिख लेंगे टू हंड्रेड। नेक्स्ट है हमारे पास नाइन्थ मई को कुरियर चार्जेस पे किए वन हंड्रेड फिफ्टी, तो यहाँ पर आप नाइन्थ को एंट्री करेंगे बाय कुरियर चार्जेस, तो यहाँ पर आप लिख लीजिए कुरियर चार्जेस और इसके लिए टोटल पेमेंट की है वन हंड्रेड फिफ्टी, तो ये जाएगा अब यहाँ पर पोस्टेज एंड कुरियर चार्जेस में वन हंड्रेड फिफ्टी। नेक्स्ट है हमारे पास इलेवेंथ, यहाँ पर वेजेस की पेमेंट की फिफ्टी रुपीज़, तो आप लिखेंगे बाय वेजेस, ये टोटल पेमेंट हुआ फिफ्टी। तो वेजेस के लिए अलग से कॉलम है, यहाँ पर देखिए यहाँ पर लिखेंगे फिफ्टी। फिर है फिफ्टीन हमारे पास, यहाँ पर हमने पेमेंट की है laundry expenses two hundred fifty, तो यहाँ पर आप लिखेंगे बाय लॉन्ड्री एक्सपेंसेस और इसके लिए हमने पेमेंट की है two hundred fifty, total payment two hundred fifty. अब देखिए ये जो लॉन्ड्री एक्सपेंसेस हैं ये इनमें से किसी भी हेड से बिलोंग नहीं करता, तो इसे आप लिख लेंगे मिसलेनियस एक्सपेंसेस में यहाँ पर टू हंड्रेड फिफ्टी। नेक्स्ट है हमारे पास ट्वेंटियथ पोस्टेज स्टैंप खरीदी वन हंड्रेड की, तो ये एंट्री आप यहाँ पर करेंगे बाय पोस्टेज स्टैंप खरीदी है हमने और इसका अमाउंट है हमारे पास हंड्रेड, तो टोटल पेमेंट में लिखेंगे हंड्रेड। पोस्टेज से related expenses postage and courier में लिखेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर आप लिखेंगे हंड्रेड। फिर कस्टमर को रिफ्रेशमेंट दी टू हंड्रेड की, तो यहाँ पर लिखेंगे ट्वेंटी फोर्थ को आपने रिफ्रेशमेंट के लिए एक्सपेंसेस किए हैं ऑफ कस्टमर के लिए और इसके लिए टोटल पेमेंट की है टू हंड्रेड की। तो जो कस्टमर को रिफ्रेशमेंट दी है वो भी इनमें से किसी भी हेड से बिलोंग नहीं करता, तो इसे भी आप मिसलेनियस एक्सपेंसेस में यहाँ पर लिखेंगे टू हंड्रेड। नेक्स्ट है ट्वेंटी सिक्स्थ, देखिए यहाँ पर लॉक परचेज किए गए फोर हंड्रेड के, तो यहाँ पर आपने लिख लेना है बाय लॉक परचेज्ड और इसकी पेमेंट है फोर हंड्रेड, टोटल पेमेंट है फोर हंड्रेड। अब ये फोर हंड्रेड भी इनमें से किसी से बिलोंग नहीं करता, तो इसे भी आप मिसलेनियस एक्सपेंसेस में यहाँ पर लिखेंगे। और इसके बाद लास्ट है हमारे पास थर्टी फर्स्ट मई को speed post charges rupees four hundred, तो थर्टी फर्स्ट मई को हमने स्पीड पोस्ट के लिए पेमेंट की है, तो उसके लिए लिखेंगे यहाँ पर बाय स्पीड पोस्ट चार्जेस और इसके लिए टोटल पेमेंट किया है फोर हंड्रेड, तो यहाँ पर आप टोटल पेमेंट में लिख लेंगे फोर हंड्रेड। स्पीड पोस्ट जो है वो पोस्टेज से रिलेटेड है, तो यहाँ पर आ जाएगा स्पीड पोस्ट के लिए आपने फोर हंड्रेड पे किए हैं। अब आपको यहाँ पर बैलेंस फाइंड करना है, तो इसके लिए सबसे पहले आपने यहाँ पर जो अमाउंट रिसीव्ड का कॉलम है इसमें टोटल अमाउंट कितना है फिफ्टीन थाउजेंड, तो इसका टोटल करेंगे यहाँ पर आएगा फिफ्टीन थाउजेंड। अब इसी टोटल को आपने यहाँ पर लिखना है फिफ्टीन थाउजेंड को।
अब आपने थर्टी फर्स्ट मई को बैलेंस फाइंड करना है, तो उसके लिए आप यहाँ पर लिखेंगे बाय बैलेंस कैरिड डाउन। अब इस फिफ्टीन थाउजेंड में से ये जो पेमेंट्स की हैं इनको माइनस करेंगे, तो फिफ्टीन थाउजेंड में से इन सभी को लेस करने पर हमारे पास आएगा यहाँ पर eleven thousand seven hundred fifty. और ये जो हमने अलग अलग हेड में पेमेंट लिखी है अब इनका टोटल यहाँ पर आप कर लेंगे। तो यहाँ पर टोटल है एट हंड्रेड, यहाँ पर टोटल है सेवन हंड्रेड और यहाँ पर इनका टोटल है टू हंड्रेड और इसका टोटल है हमारे पास यहाँ पर सिक्स हंड्रेड फिफ्टी और इसका टोटल है हमारे पास फिफ्टी और इसका टोटल है हमारे पास एट हंड्रेड फिफ्टी। तो थर्टी फर्स्ट मई के बाद जब जून फर्स्ट स्टार्ट होगा तो ये बैलेंस हम आगे लेकर जाएंगे, तो उसके लिए आप लिखेंगे यहाँ पर टू बैलेंस ब्रॉट डाउन और ये बैलेंस है eleven thousand seven hundred fifty. अब देखिए इस cash book में आपको इम्प्रेस्ड सिस्टम को भी यूज़ करना है। अब देखिए इम्प्रेस्ड सिस्टम क्या होता है। इम्प्रेस्ट सिस्टम का मीनिंग होता है कि जो मंथ की फर्स्ट डेट है उसमें जो अमाउंट यहाँ पर थी नेक्स्ट मंथ भी उतनी ही अमाउंट यहाँ पर होनी चाहिए। तो यहाँ पर था फिफ्टीन थाउजेंड, तो यहाँ भी फिफ्टीन थाउजेंड होना चाहिए। तो यहाँ पर पेटी कैशियर मेन कैशियर से कितना पैसा और मंगवाएगा कि यहाँ पर भी फिफ्टीन थाउजेंड हो जाए। इसके लिए देखिए फिफ्टीन थाउजेंड में से eleven thousand seven hundred fifty less कीजिए, वो आएगा three thousand two hundred fifty. Petty cashier इतना अमाउंट मेन कैशियर से और मंगवाएगा फर्स्ट जून को, तो उसके लिए आप यहाँ पर लिखेंगे टू कैश। तो ये होता है इम्प्रेस्ड सिस्टम। तो हमने cash book चैप्टर को कंप्लीट कर लिया है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.